गुड इवनिंग, जय हिंद दोस्तों। तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं और देश के सभी वीर जवानों को मेरा सलाम। देश दोस्तों, बलिदानों का सपना जब सच हुआ, बलिदानों का सपना जब सच हुआ, देश तभी आजाद हुआ। बलिदानों का सपना जब सच हुआ, देश तभी आजाद हुआ। आज सलाम करते हैं उन वीरों को जिनकी शहादत से ये देश गणतंत्र हुआ, जिनकी शहादत से ये देश गणतंत्र हुआ। तो दोस्तों आज अपन बात करेंगे, अपन पिछली क्लासों में जैसे बात करते आ रहे हैं कि इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस, परिचय संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज अपन बात करते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट CPU से संबंधित मोस्ट क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं। तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर दो ताकि ज्यादा से ज्यादा संख्या अपने साथ नजर आए। बिल्कुल जय हिंद सभी को, गुड इवनिंग सभी को। चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, CPU टॉपिक अपना। आज का पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, CPU का पूरा नाम क्या है? आज का क्वेश्चन है दोस्तों अपना कि CPU का पूरा नाम क्या है, CPU का पूरा नाम क्या है? पहला ऑप्शन अपने पास central protection unit, central processing unit, तीसरा है कोरे Proccessing unit और चौथा है सेंट्रल पावर यूनिट। तो दोस्तों ध्यान रखना, पिछली बार भी राजस्थान पुलिस में दो बार पूछा गया था कि CPU का पूरा नाम क्या है। तो दोस्तों CPU का पूरा नाम होता है सेंट्रल Proccessing unit. तो इसका सही जवाब क्या होगा? B, central Proccessing unit. बिल्कुल अच्छे जवाब आ रहे हैं आप लोगों के, बिल्कुल सही जवाब, इसका आंसर होगा बी। वेरी गुड, शाबाश भाई, बहुत अच्छे जवाब। वीडियो को शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा संख्या में आज अपने पास नजर आनी चाहिए मेरे को। बिल्कुल अगला क्वेश्चन दोस्तों, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो। दो क्वेश्चन अपने से क्या पूछा है फटाफट पढ़ेंगे और मेरे को एक बार कमेंट्स करके बताएंगे इसका जवाब क्या होगा। क्या होगा दोस्तों, फटाफट बताएंगे मेरे को कि इनमें से इनमें से CPU के दो घटक, मुख्य दो घटक कौन से हैं? इनमें से CPU के दो मुख्य घटक कौन से हैं? ध्यान रखना दोस्तों, CPU के मुख्य रूप से तीन घटक होते हैं। कितने घटक होते हैं? तीन। पहला होता है दोस्तों ALU, दूसरा होता है CU और तीसरा होता है दोस्तों MU। Arithmetic logical unit, control unit और मेमोरी यूनिट। तो अब ध्यान दो दोस्तों, ये क्या पूछ रहा है कि दो घटक कौन से हैं? कंट्रोल यूनिट और Register. कंट्रोल यूनिट है, Register तो किसका भाग है? CPU का भाग है और CPU के अंदर मेमोरी का भाग माना गया है। तो अपने से पूछ रहा है CPU के घटक तीन ही होते हैं, ALU, MU और CU। तो उसके बाद है Register मुख्य मेमोरी, उसके बाद है कंट्रोल यूनिट ALU, उसके बाद है ALU और बस। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? सी, कंट्रोल यूनिट और ALU, सी कंट्रोल यूनिट और ALU। बिल्कुल आप वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हो, मुझे स्पष्ट दिखाई दे रहा है, आप वीडियो को शेयर करो फटाफट।
चलो दोस्तों बिल्कुल अच्छे जवाब आप लोगों के। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी। आप लोगों के एक ही जवाब आते हैं, बहुत अच्छे जवाब आते हैं, शानदार जवाब आते हैं, बिल्कुल क्रम से एक ही जवाब मिल रहा है मेरे को, बहुत अच्छा जवाब। अगला बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन। तीसरा क्वेश्चन अपने से क्या पूछ रहा है, फटाफट मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे कि कंप्यूटर का मस्तिष्क कहलाता है वह है, यानी कौन सा भाग है जिसको कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। फटाफट कमेंट्स करके मेरे को बताएंगे कि कंप्यूटर का मस्तिष्क कहलाता है। कंप्यूटर का मस्तिष्क किसको कहा जाता है दोस्तों? Mother board को कहा जाता है, या CPU को कहा जाता है, या रैम को कहा जाता है, या रोम को कहा जाता है। अब ध्यान देना दोस्तों, रैम और रोम प्राइमरी मेमोरी होती है, यानी मेमोरी का एक भाग होती है। किसका भाग होती है दोस्तों? मेमोरी का भाग होती है। अगर अपन Mother bord की बात करें तो Mother bord CPU में लगी जो प्लेट होती है, भूरे फाइबर रंग की एक प्लेट होती है, उसको Mother bord कहा जाता है। तो कंप्यूटर से संबंधित समस्त गणना, कैलकुलेशन संबंधी कार्य कौन करता है दोस्तों? CPU. तो मस्तिष्क किसको कहा जाता है? CPU को। जिस तरीके से अपना मस्तिष्क कैलकुलेशन करता है, गणितीय गणनाएं करता है, हर प्रकार की प्रतिक्रिया, हर प्रकार की क्रिया करता है, उसी तरीके से CPU के अंदर अपने कंप्यूटर के अंदर कौन करता है दोस्तों? CPU. तो मस्तिष्क किसको कहा गया? CPU को कहा गया। बिल्कुल अच्छे जवाब आप लोगों के, बहुत अच्छे जवाब दे रहे हो, बी आंसर। वीडियो को शेयर करने में कतई कंजूसी कर रहे हो आप लोग, है ना। चलो बात करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर तीन अपने से क्या पूछ रहा है, ध्यान देंगे इधर। क्वेश्चन नंबर चार अपने से पूछ रहा है दोस्तों, फटाफट कमेंट्स करेंगे कि CPU की गति किसमें मापी जाती है? CPU की गति किसमें मापी जाती है? फटाफट मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे कि CPU की गति किसमें मापी जाती है। क्या बाइट्स में मापी जाती है, क्या बिट्स में मापी जाती है, या निब्बल में मापी जाती है, या हर्ट्ज में मापी जाती है? तो CPU की गति किसमें मापी जाती है दोस्तों? हर्ट्ज में मापी जाती है। किसमें मापी जाती है? हर्ट्ज में। अगर वर्तमान में अगर अपन बात करें तो गीगा हर्ट्ज है। वर्तमान में अगर अपन बात करें तो गीगा हर्ट्ज है। तो आपसे पूछा जाए कि CPU की गति किसमें मापी जाती है, तो ध्यान रखना है हर्ट्ज में मापी जाती है। किसमें मापी जाती है दोस्तों? हर्ट्ज में मापी जाती है। बहुत बेहतरीन जवाब आ रहा है आप लोगों के, बिल्कुल सही जवाब है। इसका आंसर होगा डी। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? डी। अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर पांच। पांचवा क्वेश्चन पढ़ेंगे और मेरे को फटाफट कमेंट्स करके बताएंगे कि सर इसका जवाब ये होगा। बिल्कुल फटाफट कमेंट्स करके बताएंगे मुझे।
कंप्यूटर की किस इकाई, कंप्यूटर की किस इकाई में जटिल गणनाएं करने की क्षमता होती है? यानी कंप्यूटर की किस इकाई में कठिन से कठिन हर समस्या या हर कठिन से कठिन गणना को या जटिल से जटिल गणना को करने की क्षमता होती है। तो अभी अपन ने पिछले क्वेश्चन में बात की थी कि कंप्यूटर की समस्त गणनाएं कौन करता है दोस्तों, तो ध्यान रखना आधा इकाई, आधा इकाई का मतलब होता है दोस्तों इनपुट डिवाइस। क्या होता है दोस्तों? इनपुट डिवाइस या इनपुट यूनिट। उसके बाद है स्मृति भंडारण इकाई यानी मेमोरी। क्या होगा दोस्तों? मेमोरी। उसके बाद है केंद्रीय प्रोसेसिंग इकाई यानी CPU, और उसके बाद है प्रदाय इकाई यानी आउटपुट। क्या होगा दोस्तों? आउटपुट। तो अपने से पूछा गया गया है कि जटिल से जटिल गणनाएं कौन करता है? CPU करता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? सी होगा। यानी कंप्यूटर में जटिल से जटिल गणनाएं करने का कार्य कौन करता है? CPU करता है। इसी वजह से CPU को मस्तिष्क कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास क्वेश्चन नंबर छह। फटाफट कमेंट्स करके मुझे बताएंगे कि क्वेश्चन नंबर छह का आंसर क्या होगा। किसी कंप्यूटर में जोड़ने, तुलना करने, यानी कंप्यूटर सिस्टम में आपस में जोड़ने या आपस में तुलना करने या मिलाने का कार्य कहां होता है? मिलाने का कार्य कहां होता है? ठीक है, कहां होता है? मिलाने का कार्य कहां होता है? स्मृति के अंदर होता है, या CPU चिप में होता है, या फ्लोपी डिस्क में होता है, या हार्ड डिस्क में। अब ध्यान देना दोस्तों, फ्लोपी डिस्क और हार्ड डिस्क मेमोरी का कार्य करती है। किसका कार्य करती है दोस्तों? मेमोरी का कार्य करती है। और स्मृति चिप भी क्या कार्य करती है दोस्तों? एक प्रकार की मेमोरी होती है। एक प्रकार की क्या होती है? मेमोरी। तो कंप्यूटर सिस्टम के अंदर जो चिप लगी होती है, अब CPU का नाम CPU क्यों रखा गया दोस्तों? ध्यान देना कि इसके अंदर एक CPU नाम की क्या पाई जाती है? एक चिप पाई जाती है। इस चिप की वजह से इसका नाम क्या रखा गया दोस्तों? CPU रखा गया। और वो चिप क्या करती है? कंप्यूटर सिस्टम में जोड़ने और उनको तुलना करने का कार्य करती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? CPU चिप होगा। इसका सही जवाब क्या होगा? CPU चिप होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना दोस्तों। क्या होगा इसका सही जवाब? CPU चिप होगा। इसका सही जवाब क्या होगा? CPU chip. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात अपन बात करें। क्वेश्चन नंबर सात अपने से क्या पूछा है दोस्तों कि CPU का कौन सा भाग, CPU का कौन सा भाग आकलन करता है?
कौन सा भाग आकलन करता है और निर्णय लेता है? यानी किसी भी चीज के ऊपर क्या करता है, उसका आकलन करता है। आकलन यानी क्या करता है, जैसे आकलन करता है और आकलन करने के बाद उसके ऊपर क्या करता है, निर्णय लेता है। आकलन यानी परख करता है, परख करने के बाद या कार्य करने के बाद उसके ऊपर क्या करता है, निर्णय करता है। तो कौन करता है निर्णय? अर्थमेटिक Logical unit करता है, या अल्टरनेट Logical unit करता है, या अल्टरनेट लोकल यूनिट करता है, या अमेरिकन लोकल यूनिट करता है। तो दोस्तों ध्यान रखना, आकलन करके निर्णय लेने का कार्य करता है ALU. कौन करता है दोस्तों? ALU करता है। यानी ALU का पूरा नाम क्या होगा? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? ए होगा। इसका सही जवाब क्या होगा? ए होगा। बिल्कुल अच्छे जवाब है आप लोगों के, बिल्कुल सही जवाब। एक ही सीरियलिटी से बहुत बेहतरीन जवाब आ रहे हैं मेरे पास कि सर इसका आंसर होगा ए। बिल्कुल इसका सही जवाब ए होगा। आप लोग वीडियो शेयर करने में बिल्कुल कंजूसी कर रहे हो, मेरे पास संख्या बहुत कम नजर आ रही है, क्या बात है। संख्या को बढ़ाओ, फटाफट वीडियो को शेयर करो। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। देखो क्वेश्चन नंबर आठ अपने से क्या पूछ रहा है, फटाफट मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर आठ अपने से कह रहा है कि रजिस्टरों में नया डाटा लिखने की प्रक्रिया, यानी रजिस्टरों का मतलब होता है कि मेमोरी, Register एक प्रकार की क्या है, CPU मेमोरी होती है। तो Register में डाटा लिखने की क्रिया, क्रिया को क्या कहा जाता है, यानी Register की पहली अंतर्वस्तु मिटा देती है, या वर्तमान अंतर्वस्तु को नष्ट नहीं करती, या केवल तभी संभव है जब Register संचायक हो, केवल तभी संभव है जब Register संचायक हो और अनुदेश Register हो। दोस्तों ध्यान रखना, Register मेमोरी अस्थायी मेमोरी होती है जो डाटा को कम समय के लिए स्टोर करती है। क्या करती है? कम समय के लिए स्टोर करती है और उसके बाद डाटा को ट्रांसफर करने का काम करती है। तो अगर अपन उसके अंदर अस्थायी मेमोरी में ध्यान रखना, जब अपन कोई डाटा स्टोर करेंगे तो वो मेमोरी पीछे के डाटा को क्या कर देती है, समाप्त कर देती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए होगा। यानी Register की पहली अंतर्वस्तु क्या हो जाती है, मिट जाती है, समाप्त हो जाती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? ए होगा। इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? ए होगा। बिल्कुल सही जवाब। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ। फटाफट पढ़ेंगे और मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे कि सर इसका जवाब क्या होगा। फटाफट कमेंट्स करेंगे जल्दी से। बात करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है अपने पास कि निम्न में से या निम्नलिखित में से CPU का कौन सा घटक, निम्नलिखित में से CPU का कौन सा घटक सिस्टम को सीधे एग्जीक्यूट करने के लिए जिम्मेदार है? एग्जीक्यूट करने के लिए क्या है? जिम्मेदार है। एग्जीक्यूट करने के लिए क्या है? जिम्मेदार है। यानी अपन बात करें कि CPU का कौन सा घटक है जो सीधे उसको जोड़ने का कार्य करता है, सीधे उसको क्या करता है, जोड़ने का कार्य करता है या जोड़ने के लिए जिम्मेदार होता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, इसका सही जवाब होगा कंट्रोल यूनिट। क्या होगा? कंट्रोल यूनिट। यानी जब CPU के जो अन्य भाग उसमें जोड़े जाते हैं तो भागों के ऊपर नियंत्रण रखना या नियंत्रण उनके ऊपर समन्वय स्थापित करना आपस में और उनके ऊपर नियंत्रण करने का कार्य कौन करता है? कंट्रोल यूनिट, CU करता है। तो दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा? कंट्रोल यूनिट। क्या होगा इसका सही जवाब? कंट्रोल यूनिट होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास क्वेश्चन नंबर दस। फटाफट क्वेश्चन नंबर दस को पढ़ेंगे और मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे कि इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब क्या होगा? फटाफट मेरे को कमेंट्स कर बताएंगे कि क्वेश्चन नंबर दस का सही जवाब क्या होगा। क्वेश्चन नंबर दस है कि एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डाटा को इंफॉर्मेशन में बदलते हुए प्रोसेस करता है। इंफॉर्मेशन का मतलब होता है दोस्तों सूचना। इंफॉर्मेशन का मतलब क्या होता है? सूचना में बदलने के, बदलते हुए उसके ऊपर क्या करता है? प्रोसेस करता है। सूचना में बदलते उसके ऊपर क्या करता है? प्रोसेस करता है। तो क्या उसका कार्य प्रोसेसर करता है या कंप्यूटर करता है या कैश मेमोरी करती है या स्टाइलस करता है? अब स्टाइलस तो क्या होता है, अपने पास जो मोबाइल के साथ में जो पहले जो छड़ आती थी या जो पेंसिल आती थी उसे क्या कहा जाता था दोस्तों? स्टाइलस कहा जाता है। उसके बाद अपन बात करें कैश। कैश क्या होती है? एक प्रकार की मेमोरी होती है। और कंप्यूटर क्या होता है? एक प्रकार की मशीन या सिस्टम होती है। तो अपने से पूछा क्या गया है? इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डाटा को इंफॉर्मेशन सूचना में बदलते हुए क्या करता है? प्रोसेस करता है। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा प्रोसेसर। इसका सही जवाब क्या होगा? प्रोसेसर होगा दोस्तों। क्या होगा इसका सही जवाब? प्रोसेसर। प्रोसेसर एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक घटक होता है जिसके द्वारा कंप्यूटर सिस्टम को या कार्य करने के लिए तैयार किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा, फटाफट मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही जवाब क्या होगा। बिल्कुल आप लोगों के बहुत अच्छे जवाब मिल रहे हैं मेरे को, अच्छे जवाब है। आगे बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का भाग नहीं है, यानी कौन सा है जो CPU का भाग नहीं है। देखो दोस्तों अपन बात करें कि CPU के मात्र तीन भाग होते हैं। CPU के केवल कितने भाग होते हैं दोस्तों? तीन भाग होते हैं। पहला तो होता है ALU, दूसरा होता है MU और दूसरा होता है CU और तीसरा होता है MU। कितने घटक हो गए दोस्तों? तीन। पूछा क्या गया है कि निम्न में से कौन सा CPU का भाग नहीं है। अर्थमेटिक Logical unit CPU का भाग होता है, कंट्रोल यूनिट भी भाग होता है, Register भी क्या होता है? भाग होता है, जबकि रैंडम एक्सेस मेमोरी तो एक प्रकार की मेमोरी होती है। तो अलग भाग हो गया कौन सा दोस्तों? रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो इसका जवाब क्या होगा दोस्तों? डी होगा। इसका सही जवाब क्या होगा? डी। बहुत अच्छे जवाब आप लोगों के एक ही सीरियलिटी से मिल रहे हैं मेरे को, बहुत बेहतरीन जवाब, आप लोगों को सलाम है। अगला क्वेश्चन बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। बहुत बेहतरीन तैयारी आप लोगों की, बहुत अच्छे जवाब दे रहे हो बिल्कुल, लेकिन वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हो, बिल्कुल कंजूसी कंजूसी नजर आ रही है मेरे को आप लोगों में। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। बारह क्या कह रहा है कि प्रोग्राम काउंटर पीसी Register एक अनिवार्य भाग है, यानी पीसी के अंदर Register क्या है, एक अनिवार्य भाग है। तो इसका पहला आंसर क्या है, हार्ड डिस्क का अनिवार्य भाग है, या रैम का अनिवार्य भाग है, या कैश मेमोरी का अनिवार्य भाग है, या CPU का। तो अभी अपन ने पिछले क्वेश्चन में भी बात की थी, Register एक प्रकार की CPU की मेमोरी होती है और जो कैसी होती है दोस्तों, अस्थायी होती है। कैसी होती है, अस्थायी होती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी होगा। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, D. Program counter PC register किसका भाग होता है दोस्तों, CPU का भाग होता है। किसका भाग होता है दोस्तों, CPU का भाग होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह अपने से क्या पूछ रहा है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस मेमोरी में, निम्नलिखित में से किस मेमोरी में CPU की सीधी पहुंच एक्सेस होती है, या सीधी पहुंच होती है या सीधी एक्सेस होती है। तो ध्यान रखना जो सीधे CPU से जुड़ी होती है। अब जितनी भी प्राइमरी मेमोरी दो प्रकार की होती है दोस्तों, ध्यान रखना, एक होती है प्राइमरी मेमोरी, एक होती है प्राइमरी मेमोरी और एक होती है सेकेंडरी मेमोरी, एक होती है सेकेंडरी मेमोरी। तो ध्यान रखना दोस्तों प्राइमरी और सेकेंडरी। अब प्राइमरी के दोस्तों तीन भाग होते हैं, प्राइमरी के कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं, जिसमें पहला तो होता है दोस्तों कैश मेमोरी, दूसरा होता है रैम और तीसरा होता है ROM. Primary memory computer system से सीधे संपर्क में होती है, सीधे जुड़ी होती है, जबकि सेकेंडरी मेमोरी को अपन बाहरी उपकरण के तौर पर लगाते हैं, इस वजह से उसको सेकेंडरी कहते हैं। प्राइमरी को मेन मेमोरी, इंटरनल मेमोरी या आंतरिक मेमोरी कहा जाता है और सेकेंडरी मेमोरी को एक्सटर्नल मेमोरी कहा जाता है या बाह्य मेमोरी कहा जाता है। तो जो सीधा संबंध होता है, पूछ क्या रहा है कि किस मेमोरी में CPU की सीधी पहुंच होती है, तो ध्यान रखना हार्ड डिस्क जो होती है दोस्तों बाहरी रूप पे सेकेंडरी मेमोरी में लगाई जाती है, मैग्नेटिक टेप भी सेकेंडरी मेमोरी में लगाई जाती है, डीवीडी भी सेकेंडरी मेमोरी में। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों, रैम होगा, यानी रैम प्राइमरी मेमोरी जिसका संबंध सीधा किससे होता है दोस्तों, CPU से होता है। बिल्कुल। अगला क्वेश्चन बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौदह अपने से क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से CPU का कौन सा भाग ALU क्रियाविधि के दौरान अस्थायी रूप से आंकड़ों का संग्रहण करता है। कि जब कंप्यूटर सिस्टम में ALU क्रिया करता है, यानी ALU गणना करता है, उस समय क्या कह रहा है, उस समय अस्थायी रूप से आंकड़ों का संग्रहण किसके द्वारा किया जाता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, किसके द्वारा किया जाता है, Register के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है, Register मेमोरी में उस समय क्या किया जाता है, आंकड़ों का संग्रहण किया जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास क्वेश्चन नंबर तेरह।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि निम्नलिखित उत्पादकों में से कौन सा उत्पाद पेंटिनियम ब्रांड नाम से बेचा जाता है? अब ध्यान रखना दोस्तों, पेंटिनियम जो ब्रांड होता है दोस्तों एक प्रकार का माइक्रो प्रोसेसर है। किसका नाम रखा गया है? माइक्रो प्रोसेसर का। तो पूछ क्या रहा है कि पेंटिनियम ब्रांड नाम से या किस ना पेंटिनियम नाम, नाम ब्रांड से किसको बेचा जाता है? तो किसको बेचा जाता है दोस्तों? माइक्रो प्रोसेसर को बेचा जाता है। किसको बेचा जाता है दोस्तों? माइक्रो प्रोसेसर। और पेंटिनियम ब्रांड या माइक्रो प्रोसेसर का निर्माण कौन सी कंपनी कर रही है दोस्तों? इंटेल कंपनी कर रही है। कौन सी कंपनी? इंटेल कंपनी ने बनाया था पेंटिनियम को। तो ध्यान रखना, प्रश्न क्या पूछा है कि निम्न में से उत्पादकों में से कौन सा उत्पाद पेंटिनियम ब्रांड नाम से बेचा जा रहा है? तो आपसे पूछा जाए पेंटिनियम एक प्रकार का क्या है? माइक्रो प्रोसेसर है। क्या है दोस्तों? माइक्रो प्रोसेसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है कि उच्च क्षमता वाला माइक्रो प्रोसेसर है, कि सबसे अधिक क्षमता वाला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा है? ध्यान रखना दोस्तों, पेंटिनियम भी एक प्रकार का क्या है दोस्तों? माइक्रो प्रोसेसर है। पेंटिनियम प्रो भी एक प्रकार का माइक्रो प्रोसेसर है, पेंटिनियम सेकंड भी, पेंटिनियम थर्ड भी और पेंटिनियम फिर सेकंड आया। तो आपसे पूछा गया कि उच्चतम क्षमता वाला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा होगा? तो इसका आंसर होगा दोस्तों डी, कि सभी क्या होते हैं? उच्चतम क्षमता वाले माइक्रो प्रोसेसर होते हैं। ध्यान रखना दोस्तों, पेंटिनियम ब्रांड माइक्रो प्रोसेसर का है, कौन सी कंपनी बना रही है इसको दोस्तों? इंटेल कंपनी इसका निर्माण किया है। इंटेल कंपनी ने पेंटिनियम ब्रांड का निर्माण किया है और पेंटिनियम प्रो को दोस्तों उन्नीस सौ पचानवे में लॉन्च किया गया। कब लॉन्च किया गया दोस्तों? उन्नीस सौ पचानवे में। उसके बाद पेंटिनियम सेकंड और थर्ड को मार्केट में लाया गया। तो ध्यान रखना, पेंटिनियम प्रो उन्नीस सौ पचानवे में, उसके बाद सेकंड और थर्ड को मार्केट में लाया गया। और पेंटिनियम एक प्रकार का माइक्रो प्रोसेसर होता है जो इंटेल कंपनी बनाती है। पिछली बार भी राजस्थान पुलिस में पूछा गया था कि माइक्रो प्रोसेसर का निर्माण किस कंपनी ने किया, तो कौन सी कंपनी ने किया था? सबसे पहले इंटेल कंपनी ने। और ध्यान रखना दोस्तों, इंटेल 4004 के नाम से किया था, इंटेल 4004 के नाम से किया था सबसे पहले। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या पूछे अपने से कि इंटेल क्या है। अभी अपन ने पिछले क्वेश्चन में भी बात की थी इंटेल के बारे में, तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का फटाफट कमेंट्स करके बताएंगे मेरे को कि इंटेल क्या है। इंटेल क्या है फटाफट कमेंट्स करेंगे और मेरे को बताएंगे क्या इंटेल एक पक्षी का नाम है या एक वैज्ञानिक का नाम है या कंप्यूटर कंपनी का नाम है या लड़ाकू विमान का नाम है। तो दोस्तों अभी अपन ने बात की थी इंटेल किसका नाम है, एक कंपनी का नाम है और किस कंपनी, किस प्रकार की कंपनी है, यानी कंप्यूटर के पार्ट बनाती है। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? कंप्यूटर कंपनी। इसका सही जवाब क्या होगा? कंप्यूटर कंपनी दोस्तों। क्या होगा दोस्तों इसका सही जवाब? Computer company. दोस्तों ध्यान रखना, बिल्कुल अच्छे जवाब आ रहे हैं आप लोगों के, बहुत बेहतरीन आप लोग जवाब दे रहे हो, बहुत अच्छे जवाब आ रहे हैं आप लोग के। अगला बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह अपने से क्या पूछ रहा है कि आठ बिट शब्द लंबाई वाले एक माइक्रो प्रोसेसर, आठ बिट शब्द लंबाई वाले एक माइक्रो प्रोसेसर खालिस्तान बिट डाटा को एक साथ प्रोसेस कर सकता है। ध्यान रखना दोस्तों, जितने भी बिट का आपसे समूह पूछे कि जितने बिट का समूह या बिट शब्द का समूह पूछे तो उतने ही बिट का क्या किया जाता है, डाटा को ऊपर प्रोसेस किया जाता है। तो पूछ क्या रहा है कि आठ बिट शब्द लंबाई वाले एक माइक्रो प्रोसेसर खालिस्तान बिट बिट खालिस्तान बिट डाटा को एक साथ प्रोसेस करता है। तो इसका सही जवाब होगा आठ बिट डाटा के ही ऊपर क्या करता है, वो प्रोसेस करता है। बिल्कुल अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास, क्वेश्चन नंबर उन्नीस अपने से क्या पूछा है, फटाफट कमेंट्स करके मुझे बताएंगे कि इसका सही जवाब क्या होगा। फटाफट कमेंट्स करके बताएंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा दोस्तों, फटाफट फटाफट मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे दोस्तों। ध्यान रखना, अगर जिंदगी में सफलता नहीं मिल रही है तो अपने तरीके बदलो, इरादे नहीं, तरीके बदलो इरादे नहीं, क्योंकि पेड़ अपनी पत्तियां बदलता है, जड़ नहीं बदलता। क्या नहीं बदलता? जड़ नहीं बदलता, ओनली अपनी पत्तियां बदलती है। तो अपने को अगर सफलता नहीं मिल रही है, तरीके बदलने, इरादे नहीं बदलने, ध्यान रखना दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखो, बात कर रहे हैं अपन उन्नीस नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पेरिफेरल डिवाइस नहीं है। अब ध्यान देना, पेरिफेरल क्या होता है दोस्तों, जो डिवाइस बाहरी ओर से जोड़ा जाता है, जो डिवाइस बाहरी ओर से जोड़ा जाता है कंप्यूटर सिस्टम में, उसे ही पेरिफेरल डिवाइस कहा जाता है। तो ध्यान देंगे इधर, अपन प्रिंटर को भी बाहरी ओर से जोड़ते हैं, अपन मॉनिटर को भी बाहरी ओर से जोड़ते हैं और अपन कीबोर्ड को भी बाहरी ओर से जोड़ते हैं। तो इसका जवाब क्या होगा दोस्तों, Mother bord. जबकि Mother bord तो CPU में एक प्लेट होती है जो वो तो पहले से ही क्या होती है दोस्तों, उपस्थित होती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, Mother bord होगा। इसका सही जवाब क्या होगा, Mother bord. बात करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास क्वेश्चन नंबर बीस क्या पूछ रहा है, फटाफट मेरे को कमेंट्स करके बताओ कि क्वेश्चन नंबर बीस का सही जवाब क्या होगा। अरे बिल्कुल अच्छे जवाब आ रहे हैं आप लोगों के, बहुत बेहतरीन जवाब आ रहे हैं आप लोगों की तैयारी देख के मेरा दिल खुश हो गया। बात करते हैं अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा कौन सी डिवाइस डाटा और प्रोग्राम के बीच का अंतर समझ सकती है? कौन सी डिवाइस डाटा और प्रोग्राम के बीच का अंतर समझ सकती है? बात करें दोस्तों, इनपुट डिवाइस, इनपुट तो डाटा को डालने का काम करती है, उसके बाद आउटपुट डाटा को निकालने का काम करती है, मेमोरी डाटा को स्टोर करने का काम करती है, जबकि माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है दोस्तों, कंप्यूटर और प्रोग्राम के बीच का अंतर क्या करता है, समझता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों, डी होगा। इसका सही जवाब क्या होगा, डी होगा। बिल्कुल बेहतरीन जवाब।
बिल्कुल अच्छे जवाब आ रहे हैं कि डी होगा। इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? डी होगा। बात करते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21। ध्यान देंगे दोस्तों, ALU है। अब आपसे पूछा गया है कि ALU क्या है, यानी अपने को ALU का पूरा नाम बताना है। ALU का पूरा नाम क्या होता है दोस्तों? अर्थमेटिक Logical unit होता है। और ध्यान रखना दोस्तों, ALU जो होता है वो मैथमेटिकल, मैथमेटिकल का मतलब होता है कौन सी गणनाएं? प्लस माइनस गुणा और भाग। लॉजिकल गणना की अगर अपन बात करें तो दोस्तों लेस देन, ग्रेटर देन और इक्वल, यानी मैथमेटिकल और लॉजिकल गणनाएं प्लस माइनस गुणा भाग और ग्रेटर देन, लेस देन और इक्वल, यही गणनाएं क्या कहलाती है दोस्तों? अर्थमेटिक लॉजिकल गणनाएं कहलाती है। तो ALU का पूरा नाम क्या होगा दोस्तों? अर्थमेटिक एंड Logical unit होगा। बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल अच्छा जवाब है आप लोगों का, ए आंसर, बहुत अच्छे जवाब आ रहे हैं आप लोगों के। बात करते हैं अगला क्वेश्चन, आ जाओ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 22 अपने से क्या पूछ रहा है? अंक गणितीय व तार्किक दोनों कार्य जिसमें किए जाते हैं वह है, यानी जिसमें अंक गणित और तार्किक दोनों प्रकार की प्रतिक्रिया की जाती है, जो अपन ने पहले क्वेश्चन में भी बात की है। अंक गणित और तार्किक दोनों कार्य जिसके द्वारा किए जाते हैं वह क्या कहलाता है दोस्तों? पिछले क्वेश्चन में बात की थी, उसको क्या कहा जाता है? ALU, arithmetic and logical unit, अंक गणित और तार्किक इकाई। बहुत बेहतरीन जवाब आ रहे हैं, बिल्कुल अच्छे जवाब है आप लोगों के। बात करते हैं अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 23। आज का 23 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, फटाफट मेरे को बताएंगे अर्थमेटिक कैलकुलेशन के द्वारा की जाती है। अर्थमेटिक कैलकुलेशन किसके द्वारा की जाती है? फटाफट मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे कि अर्थमेटिक कैलकुलेशन के द्वारा की जाती है, यानी किसके द्वारा की जाती है? क्या Register मेमोरी के द्वारा की जाती है, या मेमोरी यूनिट के द्वारा की जाती है, या ALU के द्वारा की जाती है, या कंट्रोल यूनिट के द्वारा की जाती है? तो दोस्तों ध्यान रखना, अर्थमेटिक कैलकुलेशन यानी अर्थमेटिक गणनाएं किसके द्वारा की जाती हैं? ALU. किसके द्वारा की जाती है? ALU. तो इसका सही जवाब क्या होगा? ALU होगा। बिल्कुल बेहतरीन जवाब आप लोगों के, अरे बहुत बढ़िया जवाब ALU, बिल्कुल सही जवाब। अगला बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24। बात करते हैं दोस्तों कि कंप्यूटर को दिए गए आदेश, कमांड। अब आदेश किसको कहते हैं? कमांड, यानी जो अपन निर्देश देते हैं कंप्यूटर को उसे कमांड या आदेश कहा जाता है। तो कंप्यूटर को दिए गए आदेश या कमांड के क्रियान्वयन की क्षमता निम्नलिखित में से या निम्नांकित में से किसमें है? यानी क्रियान्वयन का मतलब होता है लागू करना।
कि कंप्यूटर के द्वारा दिए गए आदेश को लागू करने की क्षमता निम्न में से किसमें है? प्रोसेसर सॉकेट में है, या मुख्य स्मृति में है, या अंकगणित तर्क इकाई में है, या कैश मेमोरी में है? तो जब अपन कमांड देते हैं तो उनके ऊपर जो कार्य किया जाता है दोस्तों वो करता है अंकगणित तर्क इकाई। कौन करता है दोस्तों? अंकगणित तर्क इकाई, यानी CPU में जो गणना संबंधी काम होता है वो कौन करता है? अंकगणित तर्क इकाई करता है। बिल्कुल अच्छे जवाब आ रहे हैं, सी बिल्कुल सही जवाब होगा इसका। क्या होगा दोस्तों? सी आंसर होगा। बिल्कुल सही जवाब क्या होगा? सी होगा। बात करते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25। आज का 25 नंबर क्वेश्चन फटाफट कमेंट्स करके मुझे बताएंगे कि CPU के ALU में होते हैं, CPU के ALU में क्या होता है? इनमें से क्या रैम स्पेस होता है, क्या Register होता है, क्या बाइट स्पेस होता है, क्या सेकेंडरी स्टोरेज स्पेस होता है? अब रैम जो होता है दोस्तों वो CPU की मेमोरी होती है, जबकि ALU का भाग नहीं होता या ALU का भाग नहीं होता, मेमोरी का भाग होता है। अगर अपन बाइट की बात करें तो बाइट दोस्तों डाटा स्टोर करने के लिए काम में लिया जाता है, बाइनरी नंबर से बना होता है और बाइनरी नंबर होते हैं जीरो और वन। जीरो और वन से किसका निर्माण होता है दोस्तों? बिट का निर्माण होता है डाटा स्टोर, और बिट से किसका होता है? बाइट का निर्माण होता है। उसके बाद सेकेंडरी एक प्रकार की क्या है दोस्तों? मेमोरी है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Register. क्या होगा दोस्तों? Register, यानी CPU के ALU में होते हैं Register. जब CPU का ALU गणना करता है उस समय डाटा को अस्थायी रूप से Register स्टोर करने का कार्य करता है। कौन करता है दोस्तों? Register स्टोर करने का कार्य करता है। बिल्कुल अगला क्वेश्चन बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 26। क्या पूछ रहा है अपने से कि कंप्यूटर की मेमोरी, कंप्यूटर की मेमोरी अर्थमेटिक Logical unit और इनपुट आउटपुट डिवाइस को बताता है कि किसी कार्यक्रम के इंस्ट्रक्शन को कैसे प्रतिक्रिया देना है। यानी अपने को ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि arithmetic logical unit, input output, input output, arithmetic logical unit, इन सबके अंदर समन्वय स्थापित करना, इनके ऊपर कंट्रोल स्थापित करने का कार्य, नियंत्रण स्थापित करने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? तो ध्यान रखना दोस्तों, स्टोरेज यूनिट के द्वारा नहीं किया जाता, ना उसके ऊपर इनपुट डिवाइस करता है, ना उसके ऊपर Logical unit करता है। तो उसके ऊपर नियंत्रण कौन करता है दोस्तों? कंट्रोल यूनिट करता है, यानी कौन करता है? CU करता है। कंट्रोल यूनिट करता है और कौन करता है? यानी CU। कंट्रोल यूनिट को कहते हैं अपन CU, नियंत्रण इकाई।
बिल्कुल अच्छे जवाब आ रहे हैं आप लोगों के, बहुत अच्छे जवाब। चलो बात करते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27। आज का क्वेश्चन नंबर है 27 दोस्तों। CPU का कौन सा भाग प्रोग्राम के, CPU का कौन सा भाग प्रोग्राम के अनुदेशों के निष्पादन का चयन, निर्वाचन व मॉनिटर करता है? यानी उनका क्या करता है, चयन करता है, उसके बाद उनका निर्वाचन करता है, उसके बाद उनका क्या करता है, मॉनिटर करता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, मेमोरी क्या काम करती है, डाटा को स्टोर करने का काम करती है। डाटा को क्या करती है दोस्तों, स्टोर करने का काम करती है। Register यूनिट एक प्रकार की अस्थायी मेमोरी होती है। कंट्रोल यूनिट उनके ऊपर क्या करता है दोस्तों, नियंत्रण करने का काम करता है। और ALU दोस्तों उसको क्या करता है, चयन करता है, निर्वाचन करता है और उनका क्या करता है, मॉनिटर करने का कार्य कौन करता है दोस्तों, ALU करता है। कौन करता है दोस्तों, ALU करता है। चयन, निर्वाचन और मॉनिटर का कार्य कौन करता है दोस्तों, ALU करता है। कौन करता है, ALU करता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों, ALU. अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 अपने से क्या पूछा है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कंप्यूटर का कौन सा भाग केंद्रीय नाड़ी तंत्र कहलाता है? कौन सा भाग केंद्रीय नाड़ी तंत्र कहलाता है दोस्तों, ध्यान रखना। <clears throat> अपन बात करें CPU, दोस्तों ध्यान रखना, अपन बात करें CPU. देखो दोस्तों CPU के तीन भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं दोस्तों, तीन भाग होते हैं। पहला होता है ALU, दूसरा होता है दोस्तों CU और तीसरा होता है दोस्तों MU। कौन सा होता है, MU. तो जो ALU होता है समस्त गणना करता है, इसलिए इसको CPU का मस्तिष्क कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों, मस्तिष्क कहा जाता है। प्रत्येक क्रिया पर नियंत्रण या कंट्रोल करने का कार्य CU करता है, तो इसको दोस्तों हार्ट कहा जाता है, हृदय कहा जाता है। किसका, CPU का। अब हार्ट होता है दोस्तों, अपना जो हार्ट होता है प्रत्येक नाड़ी से जुड़ा होता है, प्रत्येक नाड़ी पर क्या करता है, नियंत्रण रखने का कार्य करता है। तो अपने से क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि निम्न में से कंप्यूटर का कौन सा भाग केंद्रीय नाड़ी तंत्र कहलाता है? तो CU को हार्ट कहा गया, तो हार्ट ही क्या होता है, कंट्रोल करने का कार्य करता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों, कंट्रोल यूनिट। तो कंप्यूटर का नाड़ी तंत्र किसको कहा जाता है दोस्तों, कंट्रोल यूनिट को कहा जाता है। अगर आपसे कंप्यूटर का मस्तिष्क पूछे तो किसको कहा जाता है, CPU को। अगर आपसे हार्ट पूछे तो ऑपरेटिंग सिस्टम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है, ऑपरेटिंग सिस्टम को। 29 क्वेश्चन कि Mother bord है। क्वेश्चन नंबर 29 आपसे क्या कह रहा है कि Mother bord है। Mother bord क्या है? क्वेश्चन पूछा है कि कंप्यूटर के ऑन करने पर एक्सेस किया जाने वाला पहला चिप है, या सर्किट बोर्ड जिसमें पेरिफेरल डिवाइस होती है, या CPU चिप, या सर्किट बोर्ड जिसमें CPU और अन्य चिप लगी होती है। तो दोस्तों ध्यान रखना, Mother bord एक भूरे रंग की फाइबर रंग की एक प्लेट होती है। अब दोस्तों देखो ध्यान रखना, कि जो प्लेट होती है, अगर CPU से उस प्लेट को निकाल लिया जाए तो CPU का जो बाहरी आवरण बचता है उसको कैबिनेट CPU कहा जाता है। तो आपसे पूछा जाए कि CPU के बाहरी आवरण को क्या कहते हैं, कैबिनेट CPU कहते हैं। तो अपने से पूछ क्या रहा है कि Mother bord, तो उसके अंदर जो प्लेट लगी होती है जो भूरे फाइबर रंग की होती है जिसमें CPU चिप लगी होती है और CPU के अन्य भाग भी जुड़े होते हैं, उसे क्या कहते हैं दोस्तों, Mother bord कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, Mother bord. तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों, डी होगा। इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों, डी होगा। अगला क्वेश्चन बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 30 और आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों कि Mother bord पर CPU तथा Mother bord पर लगे दूसरे पुर्जों को जोड़ता है। कि Mother bord पर CPU तथा दूसरे पुर्जों को जो जोड़ने का काम करता है उसे क्या कहते हैं, इनपुट यूनिट कहते हैं, या सिस्टम Bus कहते हैं, या ALU कहते हैं, या प्राइमरी मेमोरी। अब इनपुट डिवाइस तो डाटा डालते हैं, मेमोरी क्या करती है, डाटा को स्टोर करती है, ALU डाटा के ऊपर कैलकुलेशन करता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों, सिस्टम Bus. Bus का मतलब होता है कि डाटा को संचरण करने का इलेक्ट्रॉनिक रास्ता ही क्या कहलाता है दोस्तों, Bus कहलाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों, Bus होगा। सिस्टम Bus के द्वारा CPU तथा Mother bord पर दूसरे पुर्जों को क्या किया जाता है दोस्तों, जोड़ा जाता है। बिल्कुल आप लोगों के बहुत अच्छे जवाब हैं दोस्तों, बहुत अच्छे जवाब दे रहे हो आप लोग। तो अब अपन ने आज अपन ने बात की CPU से संबंधित 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कल अपन दोस्तों बचे हुए CPU के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करेंगे और वही अपन 8 बजे मिलते हैं दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट दोस्तों। लेकिन वीडियो को शेयर करना मत भूलना दोस्तों, कमेंट्स करके बताना कि आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी, ताकि मैं आप लोगों के लिए आगे से और बेहतरीन क्वेश्चन लेके आऊं। तब तक के लिए जय हिंद।